Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। तो ध्यान दीजिएगा, A coolie deposits rupees 150 per month in his post office savings bank account. If this is 15% of his monthly income, find his monthly income. तो ध्यान दीजिएगा, एक कूली जो है डिपॉजिट करता है 150 रुपीज़ पर मंथ। एक मंथ में एक सौ पचास रुपये वो डिपॉजिट कर देता है। कहाँ? अपने बैंक में। यहाँ पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक एक होता है, वहाँ पर डिपॉजिट कर देता है। अब यहाँ पर बताया हुआ है कि इफ दिस इज, दिस मतलब कि 150 rupees, 150 rupees is 15% of his monthly income, find his monthly income. सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो मंथली इनकम है उसको हम एक्स मान लेंगे। तो हमने पहले मान लिया let his monthly income be x rupees. तो यहाँ पर एक रिलेशन हमें मिल जाएगा यहीं से, जो यहाँ लिखा हुआ है दिस इज, यहाँ लिखा है ना this is 15% of his monthly income, तो दिस मीन्स 150। तो यहाँ लिखेंगे 150 is 15% of his monthly income. तो मंथली इनकम की जगह पर हम लिख सकते हैं एक्स, राइट। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा एक इक्वेशन। कैसे बनेगा, बनेगा equation, let us write that. Then 150 is, हम लिख सकते हैं 150 is means this is 15% of x. X क्या जो हमने माना था मंथली इनकम, यहाँ पर मंथली इनकम जगह पे हमने लिख दिया है एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको इज जो जहाँ पर लिखा रहता है इज, उसको हम इक्वल टू कर लेते हैं और ऑफ जहाँ लिखा रहता है वहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, दैट्स इट। तो हमें मिल जाएगा 150 is equal to 15% means 15 upon 100। अब जानते हैं Percentage रहता है तो क्या करते हैं, अपन 100 इंटू एक्स, ठीक है। अब यहाँ सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा इतना, x is equal to 150 into hundred into upon fifteen. तो फिफ्टीन वन फिफ्टीन एंड फिफ्टीन से कटेगा तो आपका केवल बचेगा 1000, जो कि आपका आंसर ये होगा। So this is your answer for this one. तो आपको बस यहाँ समझना होगा कि ये इक्वेशन बनाएंगे कैसे। आप ये सब, ये जब ये बस आप जानते हैं बनाना, तो आप सॉल्व कर सकते हैं ऐसे प्रॉब्लम्स को चुटकी में। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पे। Now question 5, Asha got 86.875% marks in the annual examination. If she got 695 marks, find the total number of marks of the examination. तो आशा ने पाया इतना परसेंट मार्क्स एनुअल एग्जामिनेशन में, ठीक है। इसका मतलब कि इतना परसेंट किसका पाया, इतना percent of the total marks उसने पा, पा ली इतना मार्क्स। तो इसका मतलब कि जब 86.875% निकालेंगे हम टोटल मार्क्स का, तो आपको निकलेगा 695 मार्क्स, क्योंकि दिया हुआ है कि if she got 695 marks means actually numerical form में यहाँ पर दिया हुआ है, Percentage फॉर्म में यहाँ दिया हुआ है, ठीक है, number of marks of Asha.
तो यहाँ से हम इक्वेशन बना लेंगे। तो पूछा क्या है, find the total number of marks of the equation, sorry examination. तो टोटल नंबर ऑफ मार्क्स पूछा है। सबसे पहले हम जो यही जो पूछा हुआ है उसको मान लेंगे एक्स के फॉर्म में। तो हमने यहाँ पर मान लिया let the total number of marks of the examination be x. Then यहाँ पर आप जो हम लोग देख रहे थे कि ये न्यूमेरिकल फॉर्म में दिया हुआ है और ये Percentage फॉर्म में दिया हुआ है, तो हम लिख सकते हैं कि 86.875 percentage of the total marks is 695, है कि नहीं। टोटल मार्क्स का यदि हम निकालेंगे 86.875% तो डेफिनेटली आपका 695 आएगा। अब यहाँ से इक्वेशन बना सकते हैं हम, आपको लिख सकते हैं मल्टीप्लाई, इज को लिख सकते हैं equal to, and total, total marks को लिख सकते हैं एक्स। सो हमारा बन जाएगा this one, ये इक्वेशन बन गया हमारा। अब यहाँ पर Percentage को लिख सकते हैं हम अपन 100 करके ऐसे, ठीक है, इतना हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे ट्रांसपोज करके, इसको ट्रांसपोज कर लेते हैं राइट साइड में, we will get this one. यहाँ पर सॉल्व करेंगे डेसिमल को हटाने के लिए हम 1000 से न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर लेंगे, सो हमें मिल जाएगा this much. और यदि हम इसको फर्दर एलोबरेट 5 से कैंसिल आउट करते हैं मल्टीपल टाइम्स, तो नीचे वाला डेफिनेटली पूरी तरह से कैंसिल आउट हो जाएगा और ऊपर जो मिलेगा 8 मिलेगा, 100 बचा रह जाएगा। तो you will get 800 total number of marks. So this is your answer for this question. Okay, question number 6, Deepti went to school for 216 days in a full year. तो एक साल में टोटल जो है दीप्ति 216 डेज गई है स्कूल, ठीक है। If her attendance, अब ये जो 216 है ना, इसको Percentage में दे दिया है कि उसका जो अटेंडेंस है 216 जो है एक वो 90% है। 90% of what? 90% of total number of days school was opened. Means, uh, जितने दिन स्कूल खुला था उसका 90% उसने अटेंडेंस किया है, ठीक है। और उसका न्यूमेरिकल वैल्यू भी दिया हुआ है, Percentage भी तो दिया ही 90%, और एक दिया है कि 216 टोटल नंबर ऑफ डेज वो गई है। तो यहाँ से सबसे पहले हम मान लेंगे, जो निकालना है आपको वही आप मान लेंगे एक्स के फॉर्म में। सो हम लिख लेंगे कि let the number of days on which the school was opened be x. जितने दिन स्कूल खुला था मान लिया हमने कि एक्स बार एक्स डेज खुला था, ठीक है, एक्स डेज लिखना चाहिए था यहाँ पर। अब यहाँ पर करेंगे क्या, सिंस हम जानते हैं कि Deepti attended 90% of the total number of days, ठीक है, हमें ये पता है कि 90% of the total number of days on which the school was opened, Deepti ने क्या किया था, अटेंड किया था 90% of the total number of days. जितने दिन स्कूल खुला था उसका 90% उसने अटेंड किया है दीप्ति ने, ठीक है। जब 90% अटेंड किया है जितने दिन तक खुला था, तो उसका जब हम 90% निकालेंगे, जितने दिन भी स्कूल खुला होगा उसका जब 90% हम निकालेंगे तो 216 आएगा, है कि नहीं।
इसका मतलब कि हमारा आ जाएगा 90% of total number of school openings is 216। मतलब कि 90% यदि निकालेंगे आप total number of school openings का, जितने भी स्कूल जितने दिन खुला था, जो कि हम नहीं पता, उसी को हमने माना था एक्स, तो वह आएगा 216। तो यदि हम सॉल्व करते हैं इसको इक्वेशन बना करके, तो 90% of total number of school openings को हमने माना था एक्स इज 216। नाउ यहाँ से इक्वेशन बन सकता है, इक्वेशन बना लेंगे 90% means ninety upon hundred multiplied by half means multiply into x is means equal to 216। अब यहाँ से हम एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे तो हमें मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पर हम जीरो कैंसिल करेंगे, 9 से ये कटाएंगे तो नाइन नाइन सो ये कैंसिल होकर के आपका आ जाएगा 240, और 240 को हम लिख देंगे डेज में, so 240 days. This is your answer for question number 6। Now question number 7, ध्यान दीजिएगा। A garden has 2000 trees, 12% of these are mango trees, 18% lemon trees and the rest are orange trees. Find the number of orange trees. तो टोटल जो है इतने ट्रीज हैं, इसमें से 12% जो है मैंगो ट्रीज हैं और 18% इसी में से, इसमें से लेमन ट्रीज हैं। तो बताना है आपको कि ऑरेंज ट्रीज कितने होंगे। तो यहाँ पर कुछ मानना नहीं है आपको, ऑरेंज ट्रीज को मानना नहीं है यहाँ पर एक्स, आप डायरेक्टली भी फाइंड कर सकते हैं। तो let us find it directly. सबसे पहले आप लिख लेंगे given that total number of trees is equal to 2000 definitely. After that since हम जानते हैं सिंस 12% ऑफ 2000 है ना, 12% of these means 2000 trees are mango trees, so you can write like this, 12% of 2000 is equal to number of mango trees. After that number of mango trees आप निकाल सकते हैं, यहाँ पर 240 आपका सॉल्व करने पर आ जाएगा। सिमिलरली हम ऐसे ही फाइंड कर लेंगे नंबर ऑफ लेमन ट्रीज, तो आपको मिल जाएगा कुछ इस तरीके से, number of lemon trees is equal to eighteen percent of two thousand is equal to eighteen upon hundred multiply two thousand three thousand three sorry three hundred sixty. तो हमने निकाल लिया number of mango trees and number of lemon trees. अब इन दोनों को यदि ऐड कर देंगे और टोटल नंबर ऑफ ट्रीज में यदि माइनस कर देते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा, means number of orange trees. Let us find it. So the number of orange trees is equal to 2000 minus number of mango trees plus number of lemon trees, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ ट्रीज तो 2000 है। That's why we can add these and subtract from 2000 to get orange trees. So हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा answer 1400। So 1400 is the number of orange trees. So this is your answer for question number 7. Okay, ध्यान दीजिएगा question number 8, balanced diet should contain 12% of proteins, 25% of fats and 63% of carbohydrates. If a child needs 2600 calories in this food daily, find in calories the amount of each of these in his daily food intake. मतलब एक छोटे बच्चे को चाहिए 2600 कैलोरीज daily, ठीक है। लेकिन ये बताया जाता है कि बैलेंस डाइट में क्या होना चाहिए, प्रोटीन होना चाहिए 12%, फैट होना चाहिए 25% एंड कार्बोहाइड्रेट्स होना चाहिए 63%। तो क्या पूछा है, फाइंड इन कैलोरीज, हमें कैलोरीज में फाइंड करना है amount of each of these. Each of these means क्या, प्रोटीन्स, फैट्स एंड कार्बोहाइड्रेट्स, इन सब का अमाउंट फाइंड करना है कैलोरीज में, जो वो छोटा बच्चा जो है every day each day consume करेगा। तो कैसे फाइंड करेंगे, सिंपली क्या करना है कि हमें Percentage में निकालना है, ठीक है। तो हम यदि 2600 का 12% निकाल लेंगे तो प्रोटीन निकल जाएगा कि प्रोटीन कैलोरीज में कितना यूज होगा। वैसे ही 25% यदि निकाल लेंगे तो हमारा सब आ जाएगा, ठीक है, डायरेक्टली। तो let us solve one by one. तो we have total amount of calories needed is 2600 calories, okay. Amount of protein in calories, अब यदि हम प्रोटीन का निकालते हैं कैलोरीज में अमाउंट तो हम ऐसे निकाल लेंगे, 2600 में मल्टीप्लाई करना है 12% से, so we will get 2600 multiply 12 upon 100। ये सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा हमें 312 calories. Similarly we will find, we can find others also. So calories fats का निकालना है 2625%, सो सॉल्व करने पर मिल जाएगा 650 कैलोरीज। और सिमिलरली यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा हमारे 1638 calories. So these are your answers. Okay, okay, question number 9, ध्यान दीजिएगा। A cricketer scored a total of 62 runs in 96 balls. He hit 3 sixes, 8 fours, 2 twos and 8 singles. What percentage of total runs came in 1 sixes, fours, 2 twos, sorry twos and singles? तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि क्रिकेटर ने 62 रन्स बनाए 96 बॉल्स पे, तो उसने थ्री, 3 छक्के मारे, 8 चौके मारे और 2 टूज लिए अगल बगल दौड़ करके, ठीक है, एंड 8 सिंगल्स, 8 बार वो प्लेयर्स को चेंज किया, मीन्स 8 सिंगल्स लिए। उसके बाद से पूछ रहा है कि what percentage of total runs, कितना रन का टोटल Percentage आया केवल सिक्सेस से या फिर केवल फोर्स से या केवल 2 टूज जो लिया था उसने उससे कितना Percentage ऑफ टोटल रन्स बनाया, कितना Percentage of total runs singles से बनाया, ये आपको निकालना है, ठीक है। तो हम सॉल्व करेंगे, यहाँ बहुत सिंपल है। देखिए यहाँ पूछा है Percentage ऑफ टोटल रन्स निकालना है, इसका मतलब जो न्यूमरेटर में आप रखेंगे ना, न्यूमरेटर में वो आप रखेंगे कि सिक्सेस के द्वारा कितने रन बनाए, और डिनोमिनेटर में रखेंगे टोटल नंबर ऑफ रन कितना बना। तो टोटल नंबर ऑफ रन तो पता ही है 62, बस हमें निकालना पड़ेगा कि सिक्सेस जितना भी बनाए उसमें कितना रन बना, उसको न्यूमरेटर में रखेंगे और डिनोमिनेटर में रखेंगे क्या, total number of runs, multiply कर देंगे 100 से तो हमारा निकल जाएगा Percentage. तो let us do it now. पहले लिख लेते हैं कि given that total number of runs is equal to 62। Now पहला सॉल्व करते हैं, total percentage of runs came in 3 sixes. तो 3 सिक्स बनाने में कितने Percentage ऑफ रन्स बना, तो number of runs made by 3 sixes पहले ऊपर लिख लेंगे न्यूमरेटर में, मतलब कि थ्री, थ्री सिक्सेस मारने के कारण कितने नंबर ऑफ रन्स बने, whole upon total number of runs नीचे रहेगा into hundred, three into six upon sixty two into hundred, three into six, एक बॉल में वो सिक्स मारे हैं, देयरफॉर थ्री बॉल्स में थ्री इंटू सिक्स, तो सिक्स एटीन हो जाएगा, eighteen upon sixty two into hundred. जब सॉल्व करेंगे तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू आपकी आएगी twenty nine point zero three percent. Similarly हम लोग फाइंड करेंगे फोर्स का भी, तो let us write this down also. तो टोटल Percentage ऑफ रन्स यहाँ पे लिखा है, total percentage of runs came in eight fours, तो एट चौके मारे हैं, तो number of runs made by eight fours, पहले ये निकालेंगे कि एट फोर्स में कितने नंबर ऑफ रन्स बनाए उसने, और डिवाइड कर देंगे टोटल नंबर ऑफ रन्स से और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, you will get the percentage. So मिलेगा हमें eight into four upon sixty two into hundred and that will give you approximate value fifty one point six one percent. Total number of total percentage of runs came in two twos, यदि दो चौ दो दुक्के लिए तो number of runs made by two twos whole upon total number of runs multiplied by hundred. फिर जब सॉल्व करेंगे पुट करके वैल्यू तो two into two upon sixty two into hundred approximate value आएगी सिक्स पॉइंट फोर फाइव परसेंट। तो these are your three answer. जो फोर्थ वन है उसमें भी आप निकाल सकते हैं सिंपली ऐसे ही। क्या करना होगा उसमें, आपको क्या करना होगा, डायरेक्टली यहाँ पे पुट करिए total number of runs made by eight singles means eight upon और टोटल नंबर ऑफ रन्स से डिवाइड कर दीजिए सिक्सटी टू से और मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड से। इसको सॉल्व करने पर जो भी मिलेगा आपको डेसिमल में अप्रोक्सीमेट वैल्यू ले लीजिए टू डेसिमल पॉइंट तक, या आप चाहें तो थ्री डेसिमल पॉइंट तक भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। So I think you have understood. Okay, question number ten, तो ध्यान दीजिएगा, a cricketer hit one twenty runs in one fifty balls during a test match, twenty percent of the runs came in sixes. तो यहाँ पर एक्चुअली क्या बोल रहा है कि क्रिकेटर जो है वन ट्वेंटी रन्स बनाता है वन फिफ्टी बॉल्स पर, ठीक है, और ट्वेंटी परसेंट जितना भी रन बनाया है उसका ट्वेंटी परसेंट वो सिक्सेस से बनाता है, मतलब छक्के जितना लगाया है उससे बनाता है, और थर्टी परसेंट जितना भी रन बनाया है उसका थर्टी परसेंट चौके से बनाया है, और टूज मतलब दो दुक्की दुक्की लेकर के, मतलब दो बार दौड़ते हैं ना, एक बार जैसे मान लीजिए स्टंप यहाँ पे होता है और एक स्टंप यहाँ होता है, तो एक बार दौड़ के गए फिर एक बार दौड़ के आ जाता है, इसको बोलते हैं टूज, ठीक है। तो ऐसे करके वो twenty five percent of the runs बना लेता है, मैंने वन ट्वेंटी का twenty five percent runs twos से बनाता है, उसके बाद से रेस्ट जो है जितना भी बचा है वो वंस से, मतलब सिंगल सिंगल लेकर के। तो क्वेश्चन पूछ रहा है यहाँ पर कि हाउ मेनी रन्स, कितने रन्स बनाए वो छक्के से, केवल छक्का मार करके कितने रन बनाए, और चौके केवल मार करके कितना बनाया, फिर जितने भी टूज बनाए हैं टूज से जितना बनाया वो कितना बनाया, और सिंगल्स जितने भी सिंगल्स लेकर के जितना रन बनाया है वो बताना है आपको। और लास्ट में क्वेश्चन है what percentage of his shots, तो जितना भी उसके शॉट्स के शॉट्स थे उसमें से कितने थे जो स्कोरिंग थे। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये होता है कि यदि क्रिकेटर खेल रहा है, ओके, तो इसका मतलब ये है कि वन फिफ्टी बॉल्स यदि फेंका गया किसी क्रिकेटर के सामने तो ज़रूरी नहीं है कि वन फिफ्टी बॉल्स सबको वो हिट करके और रन ले लेगा, ऐसा तो होगा नहीं। क्या होगा कि हिट तो करेगा, हिट करने पर क्या बोला जाएगा उसको कि एक शॉट लिया, ठीक है, हिट करने पर बोला जाएगा शॉट लिया।
लेकिन शॉट लेने के बाद वो स्कोरिंग है कि नहीं, स्कोरिंग करने का मतलब क्या, ये रन लिया कि नहीं उस पर। शॉट ले लिया, शॉट ले बॉल जो है कहीं दूसरी जगह चली गई, उसके बाद से उसमें रन लिया कि नहीं, तो यदि रन ले लेगा तो उस शॉट को बोलते हैं हम लोग स्कोरिंग वंस। तो सारे शॉट्स स्कोरिंग नहीं होते, कुछ ही होंगे जो स्कोरिंग होंगे। तो जो स्कोरिंग होंगे उनका Percentage बताना है कि कितना परसेंट वो स्कोरिंग शॉट्स थे, ठीक है, ये आपको फाइंड करना है। चलिए हम वन बाई वन यहाँ पर सॉल्व करते हैं। तो पहले यहाँ समझ लेते हैं, ऊपर जो यहाँ फाइंड करने के लिए बोल रहा है, तो let us solve it. तो हम यहाँ जानते हैं कि total number of runs hit 120 है, टोटल रन्स कितना बना रहा है 120। तो केवल हम पहले यहाँ पर निकालना है ना how many runs, कितना रन्स बनाया, तो ये पहले निकाल लेते हैं। तो total number of runs scored by the cricketer in sixes, sixes में छक्के से कितना बनाया, तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि 20% of the runs came in sixes, तो 20% of total runs made by him, तो 20% निकाल लीजिए 120 का, क्योंकि 120 टोटल नंबर ऑफ रन्स है, 20% निकालेंगे तो हमारा निकल जाएगा ये नंबर 24। और ये बता रहा है कि 24 रन्स बने हैं केवल छक्के से। आफ्टर that जो चौके से बनेंगे वो निकाल लेंगे 30% ऑफ the total runs, यहाँ पर दिया है 30%, राइट। तो यहाँ पर निकालेंगे 30% ऑफ टोटल रन्स, तो निकल जाएगा 30% 120, तो ये सॉल्व करेंगे मिलेगा आपको 36। 36 ये रन बना है केवल चौके से। अब जो टूज से बनने वाला है 25% इन टूज, तो 25% ऑफ टोटल रन्स निकाल लेंगे यहाँ पर 120 का, तो आपको निकल जाएगा 30। मीन्स 30 रन्स बने हैं केवल टूज से, दुक्की लेकर के, है ना, एक बार गए एक बार दौड़े, गए फिर आए, ऐसे बोलते हैं दुक्की। तो यहाँ पर आप 30 रन्स बना लिए। उसके बाद जो नेक्स्ट निकालना है वन, एक एक सिंगल ईयर कितना बनाया, तो यहाँ पर देखिए सब कुछ तो निकल गया है, छक्के से निकल गया, चौके से कितना रन बनाया वो निकल गया है, और टू से जितना बनाया वो निकल गया। यदि हम इन तीनों को ऐड करके और 120 में से माइनस कर दें तो मिल जाएगा कि सिंगल से कितना बनाया है। तो अब यहाँ पर हम वही काम करेंगे, सिंगल्स निकालने के लिए सिंगल्स से total minus 24 plus 36 plus 30, इन सबको ऐड करके माइनस कर देंगे 24 में से। जब इनको माइनस करेंगे तो 120 माइनस नाइन, नाइन्टी हो जाएगा, इनका सम होगा 90, सो माइनस करने पर मिलेगा 30। तो 30 रन्स बनाया कितने से, सिंगल्स से लेकर के। अब फाइनल आप समझ चुके होंगे कि कैसे बन ये लाया गया, क्योंकि इधर डायरेक्ट बस आपको निकालना है Percentage, क्योंकि यहाँ पर दिया हुआ है ऐसा Percentage निकालने के लिए। लेकिन यहाँ पर जो बोल रहा है ये कॉन्सेप्चुअल थोड़ा सा है, समझिएगा ध्यान से। कह रहा है कि what percentage of his shots were scoring ones, तो कितने ऐसे शॉट्स थे जिसमें उसने रन लिया था, ठीक है, उसका Percentage बताना है। तो पहले हमें निकालना पड़ेगा टोटल नंबर ऑफ शॉट्स जिसमें वह रन लिया था, ठीक है, मतलब कितने शॉट्स ऐसे मारे। 150 में से 150 बार फेंका गया उसके सामने, तो 150 में से कितने बॉल्स को उसने हिट करके रन ले लिया वो हमें निकालना पड़ेगा, और उसको डिवाइड करना पड़ेगा किससे, टोटल नंबर ऑफ बॉल्स से। टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितने फेंके गए और इंटू हंड्रेड कर देना है, तो निकल जाएगा Percentage. तो यहाँ पर लिख लेते हैं वो फार्मूला। तो हमने यहाँ पर लिख लिया Percentage ऑफ स्कोरिंग शॉट्स। तो स्कोरिंग शॉट्स मतलब कि वो शॉट्स जिसमें रन ले रहा है वो, तो उसका Percentage निकालना है तो इक्वल टू करना होगा total number of balls Hit by him when run was taken, ठीक है, माने कि कितने बॉल्स ऐसे थे जिसको वो हिट किया जब रन ले लिया गया था, ठीक है, हिट करने के बाद रन भी ले लिया गया, वो सारे टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितने हैं वो निकालेंगे ऊपर, और नीचे हम डिवाइड कर देंगे total number of balls thrown, कितने टोटल नंबर ऑफ बॉल्स फेंके गए थे। तो 150 तो पता ही है, लेकिन हमें ये ऊपर वाला निकालना पड़ेगा कि कितने बॉल्स वो हिट किया, ठीक है, और उसके बाद हम मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, तभी तो निकलेगा Percentage. ओके, तो अब कैसे निकालेंगे इसको, तो ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ बॉल्स जो हिट हुए थे और जिसमें रन, रन बना था, ये निकालना है आपको। तो पहले हम निकाल लेते हैं number of balls in sixes, मतलब कितने बॉल्स को वो सिक्सेस में हिट किया था। तो यहाँ पर देखिए 24 रन्स बने हैं, हाँ यस 24 रन्स बने हैं और सिक्सेस में बने हैं। तो सिक्सेस यदि डिवाइड कर देंगे 24 में तो पता चल जाएगा कितने बॉल में 24 रन बने हैं, मीन्स सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होता है। तो हम यहाँ पर निकालेंगे plus number of balls in fours, जो फोर चौके लगाने में जितने रन बने उसमें कितने बॉल से बने थे, कितनी बॉल को वो हिट किया था कि 36 रन्स बने। तो फोर से डिवाइड करेंगे 36 में तो मिल जाएगा, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, तो नाइन बॉल में वो फोर चौके लगाएगा तभी तो थर्टी सिक्स बनेगा। तो नंबर ऑफ बॉल्स निकालेंगे फोर्स में, नंबर ऑफ टूज भी निकालेंगे वैसे ही सिमिलरली, और number of balls in singles में निकालना होगा तो वो तो थर्टी ही होगा, क्योंकि सिंगल लेना है तो आपको थर्टी बॉल्स में ही सिंगल लेकर के थर्टी रन बना सकते हैं। ओके ठीक है, तो हम ऐसे करके सॉल्व करेंगे। तो हमारा जब सॉल्व करेंगे यहाँ पर तो कुछ ऐसा आ जाएगा, twenty four upon six plus thirty six upon four plus thirty upon two plus thirty और इंटू हंड्रेड। सो यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं तो हमें मिलेगा फोर प्लस, यहाँ हो जाएगा four plus nine plus fifteen plus thirty upon one fifty into hundred. तो यहाँ पर यदि हम सॉल्व करते हैं तो हम ले, हम लोगों को मिलेगा ये, तो मिल जाएगा fifty eight upon one fifty into hundred. तो यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल कर लेते हैं, उसके बाद फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड फाइव टू जा टेन एंड टू से मल्टीप्लाई कर ले यहाँ पे, तो टू एट जा सिक्सटीन का six one carry over and two five जा ten one eleven one and sixteen upon three, three से डिवाइड करेंगे थ्री वन जा थ्री, और यहाँ पर तो कितना मिल जाएगा, ये Percentage मिलेगा जो भी मिलेगा। सो ये Percentage है, तो थ्री थ्री जा nine two twenty six, three eight जा ट्वेंटी फोर पॉइंट ट्वेंटी हो गया, थ्री सिक्स जा थ्री सिक्स जा थ्री सिक्स जा, मतलब कि सिक्स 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 आता रहेगा। तो इसको हम टू डेसिमल पॉइंट तक लेना चाहते हैं, तो ये लिख सकते हैं आप अप्रोक्सीमेट वैल्यू, अप्रोक्सीमेट वैल्यू आप लिख सकते हैं यहाँ पर थर्टी एट पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है, दो, टू डेसिमल पॉइंट तक हम निकाल लेते हैं हमेशा, और जब भी हमें बहुत सारे डेसिमल पॉइंट्स मिलते हैं तो यहाँ पर इस सिक्स को हम यदि राउंडिंग अप करेंगे तो यहाँ पर सिक्स जो है फाइव से बड़ा है तो सिक्स यहाँ पर सेवन हो जाएगा। So thirty eight point six seven percent आपका आंसर आ जाएगा। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा ये सारे क्वेश्चंस। यदि आपको अच्छा लगा ये सोल्यूशन तो बिल्कुल आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और प्लीज़ एक कमेंट जरूर करिए अच्छा वाला, जिससे थोड़ा मुझे सपोर्ट मिले। ओके, मैं आप ही लोगों पे आश्रित हूँ। तो thank you so much for watching. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय।